नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे Rifaxigyl m tablet के बारे में। रिफैक्सीजिल एक बहुत ही बेहतर एंटीबायोटिक दवा है। इसका कंपोजिशन rifaximin एंड metronidazole है। इसके प्रत्येक टैबलेट में rifaximin 200 mg तथा metronidazole 400 mg पाया जाता है। इस टैबलेट को मेडली फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है, जो 10 टैबलेट के स्ट्रिप में दो सौ चौदह रुपया की कीमत पर किसी भी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाता है। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे Rifaxigyl m tablet का उपयोग कौन-कौन सी बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है, इसका उपयोग कितने दिन तक किया जाता है, इस टैबलेट का उपयोग करने के बाद कौन-कौन से दुष्प्रभाव हो सकता है, क्या-क्या परेशानियाँ हो सकता है, किस तरह के पेशेंट Rifaxigyl m tablet का उपयोग नहीं कर सकता है। इन सारी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, Rifaxigyl m tablet एक बहुत ही बेहतर antibiotic, anti amoebic and anti protozoal दवा है। इसका उपयोग गंभीर से गंभीर दस्त के इलाज में किया जाता है। जब अन्य दवाइयों से दस्त नहीं रुकता है, जब किसी व्यक्ति को बार-बार पखाना जाना पड़ता है, पेट में दर्द करते रहता है, गैस भी काफ़ी बनता है, तब डॉक्टर अन्य उपयोगी दवा के साथ पेट दर्द और गैस के दवा के साथ Rifaxigyl m tablet का उपयोग करवाते हैं ताकि जल्दी से जल्दी पेट ठीक हो सके। दोस्तों, इसका उपयोग irritablebowelsyndrome में भी किया जाता है। जब किसी व्यक्ति को चिंता तनाव के कारण या खान पान में गड़बड़ी के कारण पेट में अधिक गैस बनने लगता है, जिस वजह से पेट में दर्द करते रहता है, पेट में मरोड़ होते रहता है, कभी दस्त हो जाता है तो कभी कब्ज हो जाता है। इस समस्या को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर Rifaxigyl m tablet का उपयोग करवाते हैं। दोस्तों, irritablebowelsyndrome में व्यक्ति को हरा साग सब्जी, फल फ्रूट्स ज़्यादा खाने के सलाह दिया जाता है और तैलीय चीज़ नहीं खाने का सलाह दिया जाता है। इसका उपयोग खूनी पेचिश में भी किया जाता है। जब कोई व्यक्ति ज़्यादा मिर्च मसाला या ठोस गरिष्ठ भोजन कर लेता है, तब व्यक्ति को खून, बलगम और मल मिश्रित बदबूदार पखाना होता है। दिन में कई बार पखाना जाना पड़ता है, पेट में काफ़ी दर्द करते रहता है, गैस भी काफ़ी बनता है, पेट में भारीपन महसूस होता है, तब डॉक्टर पेट दर्द और गैस के दवा के साथ एंटीबायोटिक के तौर पर पेट के संक्रमण को दूर करने के लिए Rifaxigyl m tablet को प्रिस्क्राइब करते हैं। दोस्तों, खूनी पेचिश एंटामीबा हिस्टोलिका नामक प्रोटोजोआ के कारण होता है। Rifaxigyl m tablet का उपयोग जिऑर्डिएसिस बीमारी में भी किया जाता है। इसमें व्यक्ति को थोड़ा पतला पखाना दिन में चार पाँच बार हो जाता है, ऐसा कई दिनों तक होते रहता है। इस बीमारी को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर अन्य उपयोगी दवा के साथ इंटेस्टिनल इन्फेक्शन को दूर करने के लिए Rifaxigyl m tablet का उपयोग करवाते हैं।
बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण होने वाला कई प्रकार की बीमारी को ठीक करने के लिए भी Rifaxigyl m tablet का उपयोग करवाया जाता है। अब जानेंगे Rifaxigyl m tablet का उपयोग कैसे करना चाहिए। तो दोस्तों, इस टैबलेट को दिन में दो बार एक एक टैबलेट खाना चाहिए। अब जानेंगे Rifaxigyl m tablet का उपयोग करने के दौरान और कौन-कौन सी दवाइयों का उपयोग नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, इस टैबलेट का उपयोग करने के दौरान फिनोबार्बिटल, एमोक्सिलिन, क्लेरिथ्रोमाइसिन और ओमेप्राजोल नामक दवाइयों का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि Rifaxigyl m tablet लेने के दौरान अगर ये सब दवा लेते हैं तो कई प्रकार के दुष्प्रभाव दिख सकता है, जान माल की क्षति हो सकता है। अब जानेंगे Rifaxigyl m tablet के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इस टैबलेट को लेने के बाद क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है। तो दोस्तों, Rifaxigyl m tablet का उपयोग करने के बाद व्यक्ति को उल्टी हो सकता है, चेहरे पे लाल चकत्ता हो सकता है, फीवर आ सकता है, कब्ज की समस्या हो सकता है। अगर इनमें से किसी भी प्रकार का दुष्प्रभाव आपको दिखे तो दवा लेना बंद कर दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिलें। दोस्तों, Rifaxigyl m tablet के बारे में अन्य सभी प्रकार की जानकारी के लिए कमेंट कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।